हाय एवरीवन, तो आज यार हम इस वीडियो के अंदर जो डिस्कस करने वाले हैं टर्म, वो होगा भैया rag से रिलेटेड। अब rag जिसको नहीं पता है, सबसे पहले इसका फुल फॉर्म समझते हैं एंड ये टर्म है क्या चीज़, किससे रिलेटेड है वो भी समझते हैं, ठीक है। तो rag का जो पूरा नाम है वो है भैया रिसोर्स एलोकेशन ग्राफ, ठीक है। मतलब कि रिसोर्स किसको मिल रही है उसका रिप्रेजेंटेशन, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, किस प्रोसेस को रिसोर्स मिल रही है उसका रिप्रेजेंटेशन, है ना। रिसोर्स क्या होता है हमने अभी पीछे deadlock की टर्म में समझ भी लिया रिसोर्स क्या चीज़ है, किसको एलोकेट हो रहा है और उसका एक pictorial representation with the help of graph. अब आप लोगों ने यार ग्राफ सुना होगा कि डेटा स्ट्रक्चर है, है ना। ग्राफ एक तरीके का क्या है, non linear data structure just like your tree. अब इसमें कुछ कुछ चीज़ें होती हैं, जैसे कि आप यहाँ पे डेटा नोड्स को with the help of vertex बताते हो ग्राफ में। ग्राफ में दो चीज़ें होती हैं, एक होती है वर्टेक्स, दूसरी होती है एज। तो जो डेटा नोड्स हैं, है ना, वो आप वर्टेक्स के हेल्प से यहाँ पे रिप्रेजेंट करते हो एंड जो एज होती है वो सारे डेटा नोड्स को क्या करके रखती है, कनेक्ट करके रखती है, ठीक है। तो ये कह सकते हो कि एजेस जो है वो वर्टेक्स को कनेक्ट करके रखती है, तो एजेस ये काम करती है। तो यहाँ पे भी वही चीज़ होगा कि नॉर्मली क्या होगा, एक वर्टेक्स होगा, एक एज होगा, ठीक है। अभी उससे पहले rag के बारे में समझते हैं। RAG contains the information about all the instance of all the resource, ठीक है। सारी रिसोर्स का क्या करेगा, इंस्टेंस तैयार करके रखेगा, कौन अवेलेबल है, कौन कौन प्रोसेस, कौन सी प्रोसेस यूज़ कर रही है और कौन सी प्रोसेस के लिए रिसोर्स अवेलेबल है, ये सब का सब rag के अंदर रखा रहेगा, ठीक है। और rag क्या एक तरीके का पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन है, रिप्रेजेंटेशन के काम का है, ठीक है। मतलब डायग्रामेटिकली आप समझ सकते हो कि क्या चल रहा है, ठीक है। डायग्रामेटिकली समझ सकते हो किस प्रोसेस को कौन सा रिसोर्स अवेलेबल है। जैसे अपन ने डायग्रामेटिकली समझ लिया था कि यहाँ पर deadlock लगेगा कि नहीं, तो लगभग एग्जाम्पल हो गया rag का, ठीक है, समझ गया सिंपल। अब मैं जो बात कर रहा था ग्राफ की, तो यहाँ पे उसको ढंग से समझते हैं कि जो ग्राफ है, ठीक है, तो ग्राफ में क्या होता है कि नॉर्मली आपके पास वर्टेक्स और एज के आप उसको पूरा रिप्रेजेंट कर देते हो, क्लियर है। वर्टेक्स में क्या चीज़ें रखी जाती हैं सबको पता है यार। वर्टेक्स में जैसे डेटा नोड है, है ना, अगर मैं वर्टेक्स की बात करूँ, जैसे डेटा ज़ीरो है, है ना, तो उसको वर्टेक्स में बना दिया जाता है लगभग लाइक this. ऐसी एक आपका दूसरा वर्टेक्स है जो कहीं यहीं यहाँ पर डाल देते हैं वन, तो उसको भी ऐसे सर्कुलर फैशन में रख दिया जाता है। एंड ये दो वर्टेक्स फॉर एग्जांपल अभी के लिए हैं, एंड अगर इन दोनों को कनेक्ट करना है मेरे को, चाहे वो मैं डायरेक्शनल करूँ या अनडायरेक्टेड करूँ, तो वो कुछ इस प्रकार मैं कनेक्ट कर सकता हूँ, ठीक है। तो ये ग्राफ का रिप्रेजेंटेशन है। अब मान लो मेरे पास एक और वर्टेक्स है, ठीक है, उसका नाम मैं दे देता हूँ लेट सपोज टू, एंड जो टू वर्टेक्स है वो कनेक्टेड है वन से। तो इस तरीके से हम समझ गए कि ये वर्टेक्स का रिप्रेजेंटेशन है। अब हो सकता है वर्टेक्स बहुत ग्राफ का रिप्रेजेंटेशन है, हो सकता है वर्टेक्स बहुत सारी हो, तो आप ऐसे एरो वगैरह से इसको बता सकते हो कि ये सब कनेक्टेड है, कौन सा किससे कनेक्टेड है, कौन सा किससे कनेक्टेड नहीं है। तो rag में भी यही होता है कि रिसोर्स किस प्रोसेस से कनेक्टेड है उस चीज़ के बारे में बताता है rag, ठीक है। जैसे ग्राफ वर्टेक्स कनेक्टेड है कि नहीं उसके बारे में बताता है, और जो rag है, है ना, रिसोर्स एलोकेशन ग्राफ, वो क्या बताता है, वो क्या बताता है कि कौन सी प्रोसेस किस रिसोर्स को अवेलेबल है, ठीक है। तो वो बताता है रिसोर्स और प्रोसेस के बीच का खेल। जैसे ये आर मान लेते हैं, ये रिसोर्स है, इसका नाम डाल देते हैं आर वन, ठीक है, और प्रोसेस का नाम डाल देते हैं कुछ भी, for example P one process. तो P one process R one के लिए है कि नहीं, आर वन रिसोर्स कर रहा है, मतलब आर वन जो है रिसोर्स है वो प्रोसेस पी वन को एलोकेट हुआ है कि नहीं, ठीक है। तो ये जो पार्ट है इस तरीके से बताता है rag के अंदर। तो लगभग सिमिलैरिटीज़ हैं ग्राफ और rag के अंदर। तो मैं होप कर रहा हूँ कि ये आपको टर्म समझ में आ गया होगा। अब इसके अंदर थोड़ी और भी चीज़ें वो समझते हैं। तो नॉर्मली क्या होता है इसके अंदर rag के अंदर आपको दो चीज़ें दिखेंगी, एक तो वर्टेक्स, दूसरा एज, है ना, जैसे ग्राफ के अंदर है, क्योंकि एक तरीके का क्या ग्राफ ही है। rag का पूरा नाम अपने ऊपर देखा था, रिसोर्स एलोकेशन ग्राफ है, तो ये ग्राफ का ही है। तो इसमें जो सिनेरियो बैठेगा कि आपको एक तो वर्टेक्स मिलेंगे क्योंकि ग्राफ में एक वर्टेक्स होती है, एंड दूसरी क्या होती है, एज होती है, ठीक है। यही पार्ट इंपॉर्टेंट है, धीरे धीरे समझ जाओगे, कोई बड़ी चीज़ नहीं है। अब आपके पास वर्टेक्स दो चीज़ों की हो सकती है, ठीक है। एज तो क्या होती है, एज मतलब ये चीज़ होती है, ये लाइन जो दो मतलब दो चीज़ों को कनेक्ट करती है। जैसे एक रिसोर्स हो गया तो दूसरी प्रोसेस हो गई, इन दोनों चीज़ों को कनेक्ट कर रही है ये एज। सो यहाँ पे इस डायग्राम के हिसाब से आप कहेंगे कि ये जो चीज़ है this is as, ठीक है, यहाँ पे लिख भी देते हैं। तो ये क्या हो जाएगी, एज, ओके एज। और जो आर वन है और जो पी वन है ये दो क्या है, वर्टेक्स है, ठीक है, ख़त्म। तो यहाँ से क्या समझ में आया, एक वर्टेक्स होगी प्रोसेस की और एक होगी रिसोर्स की। एक रिसोर्स की वर्टेक्स है तो दूसरी वर्टेक्स प्रोसेस की है। तो ये डायग्राम के हिसाब से जो वर्टेक्स वाला पार्ट है वो क्लियर हो गया कि एक जो वर्टेक्स होगा प्रोसेस का होगा तो दूसरा वर्टेक्स होगा रिसोर्स का होगा। अब जो प्रोसेस का वर्टेक्स है वो तो कुछ इस प्रकार दिखेगा, पी ऑफ आई, आई की वैल्यू कुछ भी हो सकती है, जैसे P one, P two, P three, है ना। तो प्रोसेस हमने ऐसा डिनोट कर दी। अब जो रिसोर्स है वो रिसोर्स हो सकता है या तो सिंगल रिसोर्स या सिंगल इंस्टेंस हो या तो फिर मल्टीपल इंस्टेंस हो। तो ये डिनोट करने का तरीका है, ये एक तरीके का क्या ग्राफिकल या पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन है। तो आप डायग्राम से समझोगे तो ये डायग्रामेटिकली रिप्रेजेंटेशन है। अगर सिंगल इंस्टेंस होगा तो भाई वो इस तरीके से ब्लैक ऑफ इस तरीके से स्क्वायर में रिप्रेजेंट किया जाएगा, ठीक है।
एक सिंगल ब्लैक स्क्वायर, ठीक, और मल्टीपल इंस्टेंस होंगे तो मल्टीपल इस तरीके से ब्लैक के अंदर डिनोट होंगे। तो समझ गया प्रोसेस वर्टेक्स क्या है, रिसोर्स वर्टेक्स क्या है। सिंपल चीज़ यही है, वर्टेक्स यहाँ पे दो चीज़ें दिख रही हैं इस डायग्राम में, तो यही एक प्रोसेस है तो दूसरी रिसोर्स है, इन दोनों को जो बीच में कनेक्ट कर रही है दिस इज़ योर एज. अब एज दो चीज़ों पे हो सकती है जो कनेक्ट कर रही है, या तो इसका डायरेक्शन इस तरीके का होगा या तो इसका डायरेक्शन क्या होगा, इन्वर्टेड होगा, मतलब रिवर्ट होगा। तो जब इस तरीके का डायरेक्शन है, ये डायरेक्शन कौन सा डायरेक्शन है, असाइन डायरेक्शन, कि आर वन किसको असाइन हो गया, प्रोसेस पी वन को। तो ये डायरेक्शन नीचे वाला है, ये वाला जो डायरेक्शन है इसको लिख देते हैं, अरे कंट्रोल जेड दबाते हैं कि ये वाला एरो हटाते हैं सबसे पहले, ठीक है। तो ये नीचे वाला जो भी है ना, ये किस चीज़ का है, ये इसको असाइन हो चुका है, ठीक है, प्रोसेस पी वन को असाइन हो चुका है, ठीक है। अब ये जो प्रोसेस पी वन है इसको जो असाइन हुआ है ये वाला वर्टेक्स, ये वाला एज है, सॉरी है ना, ये जो चीज़ हुई है ये नीचे वाली हुई है, क्लियर। तो ये जो पहली चीज़ यहाँ पे दिख रही है कि प्रोसेस की तरफ जो आ रहा है रिसोर्स वो असाइन रिसोर्स है, तो यही है ना, प्रोसेस की तरफ जो रिसोर्स आ रहा है इसको कहेंगे असाइन वाला एज, ठीक है। और जब प्रोसेस इस रिक्वेस्ट कर रही है आर वन को, तो ऊपर वाला क्या हो जाएगा, जो एरो है ये वाला, वो रिक्वेस्ट एज के लिए हो जाएगा, ठीक है, आर ई क्यू लिख देते हैं, रिक्वेस्ट के लिए हो गया, ठीक है, क्लियर हो गई बात। तो एज यहाँ पे हमने जो सीखा, एज भाई दो तरीके से दिख रहा है, एक तो यार असाइन एज हो गई, ठीक है, जिसकी तरफ, जिस प्रोसेस की तरफ रिसोर्स आ रहा है वो असाइन हो गई, और कोई प्रोसेस है जो रिक्वेस्ट कर रही है रिसोर्स का, तो रिक्वेस्टेड एज इस तरीके से रिप्रेजेंटेशन है, ठीक है, रिप्रेजेंटेशन का ही खेल है और कुछ नहीं, क्लियर है बात। तो ये आपको बताया गया, जैसे कोई भी प्रोसेस है उसकी तरफ रिसोर्स खुद जा रहा है तो क्या हो गई कि रिसोर्स असाइन हो गई इस प्रोसेस को, जस्ट लाइक दैट कि रिसोर्स आर वन है वो प्रोसेस पी वन को क्या हो गई, असाइन हो गई, इस तरीके से रीड कर सकते हो, ठीक है। जो ये वाला डायग्राम था जो हमने प्रीवियस के प्रीवियस वीडियो के अंदर देखा था, ये वाले डायग्राम के हिसाब से भी आप समझ सकते हो, ठीक है। इसको नीचे लेके आते हैं, अब यहाँ से आप बताएंगे कि किसको कौन असाइन हुआ है, ठीक है, ओके। तो ये जो स्टेटमेंट है थोड़ी देर इसको हटाते हैं और इधर फोकस करते हैं। तो ध्यान से देखोगे अगर आप, तो आर वन किसको असाइन है, पी वन को, क्लियर, क्योंकि वो इस तरफ जा रहा है, रिसोर्स असाइन है। तो यहाँ पे बिल्कुल कह सकते हो कि ये असाइन है असाइन एज, ठीक है। और पी वन किसको रिक्वेस्ट कर रहा है, आर टू को, तो ये क्या होगी, रिक्वेस्टेड एज होगी, आर ई क्यू लिख देते हैं रिक्वेस्टेड को, ठीक, क्लियर बात। ये जो पी टू है, आर टू इसकी तरफ हो चुका है, ठीक है, तो आर टू किसको असाइन हो चुका है, पी टू को, तो यहाँ पे लिख देंगे कि असाइन एज है, क्लियर। अब जो पी टू है वो रिक्वेस्ट कर रहा है आर वन का, तो ये जो होगी वो रिक्वेस्टेड एज होगी। तो बात समझ में आ रही है कि हो क्या रहा है, एंड जो अपन ने अभी तक सीखा था वो यहाँ पे वैलिड है, ठीक है। इस तरीके से अपन रिप्रेजेंटेशन करेंगे इस चीज़ का, है ना। अब ये आपको क्लियर हो गया होगा कि रिसोर्स और प्रोसेस एज किस तरीके से वर्क करती है, ठीक है। अब नेक्स्ट एक डायग्राम के हिसाब से एक एग्जांपल समझते हैं और अच्छे तरीके से क्लियर हो जाए जिससे कि अपने पास ये सारी क्या है प्रोसेसेस हैं, ठीक है, P one, P two, P three, ये सब प्रोसेस को सर्क-, सर्कल फैशन में डिनोट करते हैं और रिसोर्स को स्क्वायर फैशन में। अभी आप जितने भी देखोगे रिसोर्स स्क्वायर फैशन में दिख रहा है, प्रोसेस सर्कल फैशन में दिख रही है। यहाँ पे भी देखो रिसोर्स स्क्वायर फैशन में दिख रहा है, प्रोसेस सर्कल में दिख रही है, प्रोसेस सर्कुलर फैशन में दिख रही है, रिसोर्स स्क्वायर फैशन में दिख रहा है। हर जगह यही रिप्रेजेंटेशन यूज़ होता है, ठीक है। तो प्रोसेस सर्कुलर फैशन में दिख रही है और रिसोर्स स्क्वायर फैशन में दिख रहा है। अब यहाँ पे क्या हो रहा है पहले वो समझते हैं। आर वन ये जो रिसोर्स है किसको मिल गई, प्रोसेस पी वन को मिल गई, है ना। तो आर वन क्या हो गई, असाइन हो गई पी वन को, तो यहाँ पे सिंपल सिंपल वो लिख देते हैं, ठीक। ये दोनों रिक्वेस्ट कर रहे हैं आर वन के लिए, ठीक, क्लियर है। Are to किसको असाइन हो गई, are to assign हो चुकी है पी टू को, तो ये असाइनमेंट वाला एरो, ठीक है। तो are to assign हो चुका है पी टू को। अब पी टू रिक्वेस्ट कर रहा है आर वन को भी और पी थ्री रिक्वेस्ट कर रहा है आर वन को ही, बट ये रिक्वेस्ट कर रहा है, अभी असाइन सिर्फ आर पी वन को है, ठीक है। ऐसे ही पी थ्री रिक्वेस्ट कर रहा है are to को भी, बट are to किसको असाइन हुआ है, पी टू को। तो ये इस तरीके से रिप्रेजेंटेशन है। अब यहाँ पे एक सवाल आता है कि भाई ये deadlock की कंडीशन है कि नहीं, ठीक है, deadlock है कि नहीं। अब आपको पता है deadlock एक बहुत ही बेकार सिचुएशन हो जाती है जिसमें कि यार आपकी कोई भी प्रोसेस जो है वो एग्जीक्यूट नहीं हो पाती, वो सबसे बेकार सिचुएशन होती है। और हम चाहते हैं कि यार ये deadlock आए ही ना, ठीक है। बेटर सिचुएशन यही होती है कि deadlock आए ना, सारी प्रोसेस पूरी एग्जीक्यूट हो जाए, ठीक है, because deadlock infinite time ले लेती है एंड कोई प्रोसेस एग्जीक्यूट नहीं होती, ठीक। अब deadlock की जो हमने कंडीशन देखी थी, मैंने आपको वहाँ पे सबसे पहले यही समझाया था कि अगर सारी प्रोसेसेस सर्कुलर फैशन में हैं तो ही हम deadlock देखेंगे, नहीं तो नहीं देखेंगे। तो क्या सर्कुलर यहाँ पे प्रोसेस का फैशन दिख रहा है? नहीं भैया, प्रोसेस तो आपस में कनेक्टेड ही नहीं है, तो इसका मतलब ये सर्कुलर है ही नहीं। सर्कुलर को कर दिया जाए क्रॉस, है ना, सर्कुलर नहीं है तो इसको अपन कहेंगे ही नहीं कि deadlock है, ठीक है। तो सर्कुलर है ही नहीं तो deadlock भी क्या होगा, नहीं होगा, क्योंकि रिमेनिंग तीन कंडीशन देखने की ज़रूरत ही नहीं है हमें। यहाँ पे वही स्टेटमेंट लिखी गई है कि जो तीन प्रोसेसेस हैं P one, P two, P three, And two resources R one and R two, the resource having one instance each, ये तो ठीक बात है, हर एक रिसोर्स का एक इंस्टेंस है। According to the graph R one is being used by P one, ठीक है, रिसोर्स आर वन किसको मिली है, P one, and R two, R P two is holding R two, बिल्कुल ठीक है, और are to resource P two को मिली हुई है, and waiting for R one and waiting for R three, R one, P three is waiting for R one as well as R two. Clear cut है, डायग्राम से क्लियर हो रहा है। The graph is deadlock free, मतलब deadlock नहीं है, deadlock है ही नहीं इस ग्राफ में, since there is no cycle, ठीक है, बात समझ में आ रही है। तो इस तरीके से आप आंसर अगर आपसे कोई Engineering exam में पूछता है तो इस तरीके से पूरा एक्सप्लेन करेंगे, फिर से डायग्राम बनाएंगे, इसमें बताएंगे जो जो मैंने चीज़ें यहाँ पे बताई, जैसे असाइन कौन कौन सी चीज़ें हो रखी हैं, किस प्रोसेस को कौन सी रिसोर्स असाइन हुई है, जैसे आर वन पी वन को असाइन हुई है और are to P to को मिली है, बाकी पी टू वेट कर रहा है, किसका रिक्वेस्ट कर रहा है, आर वन का, पी थ्री भी रिक्वेस्ट कर रहा है आर वन को रिसोर्स को, पी थ्री रिक्वेस्ट कर रहा है are to को भी, ये सब आप बताएंगे, ठीक है, क्योंकि हमने rag पढ़ा है तो वहाँ पे असाइन और रिक्वेस्ट एजी होती है, तो यहाँ पे असाइन और रिक्वेस्ट एजी बनाएंगे, ठीक है। उसके बाद हम ये देखेंगे कि सारी प्रोसेस आपस में कनेक्टेड है सर्कुलरली कि नहीं, तो सर्कुलर फैशन में कनेक्टेड नहीं है, deadlock है होगा ही नहीं, क्योंकि हमने जो प्रीवियस वीडियो के अंदर देखा था ये वाली कंडीशन, जो चार कंडीशन हमने पढ़ी थी, mutual exclusion, hold and wait, no preemption and circular wait. तो जब सर्कुलर फैशन में क्यू मतलब सारी प्रोसेस अरेंज ही नहीं हुई, जस्ट लाइक that कि ये सब अरेंज हुई है सर्कुलर फैशन में, तो यहाँ पे deadlock लग सकता है। बाकी तीन कंडीशन चेक करेंगे तो पता चलेगा, बट जब सर्कुलर है ही नहीं फैशन में अरेंज तो deadlock तो होगा ही नहीं।